आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। मैं हूं मानस पांडे और आज से मैं एक नई चीज़ शुरू करने जा रहा हूं। ये डेली मैं करूंगा। आमतौर पे आप लोगों को ऐसा भ्रम होता होगा कि Government Job आजकल आनी बंद हो गई है, लेकिन ऐसा नहीं है। हम ध्यान नहीं देते। छोटी छोटी एक एक दो दो ही सही, लेकिन डेली बेसिस पे आप पाएंगे कि 500 से ज़्यादा डेली Government Job अनाउंस होती हैं। तो आज की डेट से मैं रोज़ सुबह या दोपहर या शाम में डेली बेसिस पे बिना एक दिन भी स्किप किए मैं आपको Government Job या फिर अच्छी प्राइवेट जॉब के बारे में बताऊंगा कि आज की डेट में कितनी अलग-अलग गवर्नमेंट या प्राइवेट जॉब है। आपको अच्छा लगेगा तो आप लाइक करके अपनी हामी भरिएगा। तो मैं डेली बेसिस पे इस वीडियो को बनाऊंगा, बशर्ते आपको अच्छा लगे। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम लोग को अधिकतर टाइम पे पता ही नहीं रहता कि कहाँ, कैसे, किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसी है, और हम लोग अनभिज्ञ रहते हैं तो हम लोग भर भी नहीं पाते। और एक और चीज़ याद रखिएगा, जैसे मैं जब नोटिफिकेशन आपको बता रहा हूँ ना, तो मैं एक्सप्लेन भी करता हूँ, एक्सप्लेन भी करूँगा कहाँ पे किस जगह पे कितनी क्वालिफिकेशन है। अगर आप किसी एक पोस्ट के लिए भी इसमें एलिजिबल होते हैं, मान लीजिए आज की डेट में आप किसी दो पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, तो मेरी आपसे यही निवेदन है, कृपया उसको ज़रूर भरें। किस्मत आपका तब साथ देती है जब आप खुद से मेहनत करते हैं। और खुद से मेहनत का मतलब भैया अपना कम से कम फॉर्म तो भर लीजिए। अगर भगवान को आपको वो नौकरी दिलानी है तो आपको पहला काम करना होगा, फॉर्म भरना होगा। इसलिए याद रखिए, अगर आप उसके लिए एलिजिबल होंगे तो आप सबसे पहले वो फॉर्म भरेंगे। आमतौर पे ऐसा होता है जहाँ पे तीन या चार पोस्ट लोग देखते हैं वहाँ नहीं भरते हैं, जहाँ पे दो पोस्ट देखते हैं नहीं भरते हैं। और होता क्या है, टोटल बारह तेरह लोग वो फॉर्म को भर पाते हैं, उन्हीं में से शॉर्ट लिस्टिंग हो जाती है, उन्हीं में से सिलेक्शन हो जाता है। ठीक है ना। एक पोस्ट पे जब दस लोगों से कम लोग रहते हैं, एक पोस्ट पे कभी भी दस लोगों से कम लोग रहते हैं, तो वो क्या हो, जब एक पोस्ट पे दस से कम उम्मीदवार रहते हैं तो आपको पता है रिटर्न नहीं होता, इंटरव्यू होता है। इसलिए ये ज़रूरी है जो मैं बता रहा हूँ उसको आप लोग ध्यान से सुनें और प्लीज़ अच्छा लगेगा आप बताइएगा। तो मैं ये कहाँ का है क्या है इन सबसे मतलब नहीं है, मैं आपको जागरूक करना चाह रहा हूँ रोज़गार के बारे में। तो शुरुआत करते हैं। देखिए पहले मैं बता दूँ कहाँ कहाँ है, फिर एक एक को मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए सबसे पहले दिल्ली सबॉर्डिनेट सिलेक्शन बोर्ड ने नोटिफिकेशन जारी किया है दो सौ सत्तानवे पदों के लिए आज की डेट में। ये क्या है, P, PGT post graduate teacher के लिए, ठीक है ना। तो इसके लिए अगर आपको आवेदन करना हो तो आप कहाँ के थ्रू करेंगे, दिल्ली सबऑर्डिनेट। अभी मैं आपको बता भी दे रहा हूँ कि कहाँ पे कितनी पोस्ट हैं। ये देख रहे हैं ना, D S S S B online dot N I C dot in, इसके थ्रू आपको अप्लाई करनी है। दूसरी देख लीजिए, Steel Authority of India Limited में चौरासी वैकेंसी है। अभी मैं एक्सप्लेन पूरा करूंगा कहाँ पे क्या एलिजिबिलिटी है, आप कहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ये भी मैं बताऊंगा। जैसे Steel Authority of India Limited में चौरासी वैकेंसी आज की डेट में है। इसकी लास्ट डेट है तीस जनवरी से पहले पहले आपको भरना है। मेरी फिर आपसे निवेदन है हाथ जोड़ के कि अगर आप एलिजिबल हों तो ज़रूर भरिए। देखिए आप क्या बनना चाहते हैं, आपका ड्रीम क्या है, वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन पहले अपने पैरों पे खड़े होने के लिए आपको एक नौकरी की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक, जैसे जब मैं इक्कीस साल का था तो उस समय मेरा ड्रीम बहुत बड़ा था, लेकिन मुझे ये भी पता था कि भैया बड़ी नौकरी पाने के लिए पहले एक नौकरी करना पड़ेगा।
मैंने प्राइमरी टीचर की जॉब की, मैंने छोड़ दिया तीन चार दिन में, फिर मुझे दूसरी नौकरी मिली, मैं मुझे वो अच्छी लगी। तो ऐसे ही आपको कोई ना कोई एक जॉब तो पकड़नी पड़ेगी बड़े लंबे रास्ते पे चलने के लिए, ठीक। तो ये है सेल, स्टील अथॉरिटी में चौवार चौरासी एट्टी फोर। उसके बाद देख लीजिए बगल में है कोऑपरेटिव बैंक। मैं बता दूं ये कोऑपरेटिव बैंक यहाँ का नहीं है, ये कोऑपरेटिव बैंक साउथ इंडियन का है। लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ तीस पोस्ट है, यहाँ रिटर्न होना है और चूंकि कम लोग एलिजिबल हैं, आप भरेंगे तो आपका सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है ना। ग्रेजुएशन यहाँ पे क्या है, कोई भी ग्रेजुएट इसको भर सकता है। अभी मैं आपको एलिजिबिलिटी भी दिखाऊंगा, मैंने सबको नोट कर रखा है। ये नीचे जो है इसको मैं शेयर भी कर दिया करूँगा डेली बेसिस पे, ये जो पोस्ट है ये आपको डेली में शेयर करूँगा। अच्छा, ये कहाँ कहाँ, एक तो ऑनलाइन जब आप मेरी वेबसाइट देखेंगे, TOPPERSCODE की वेबसाइट भी है, वेबसाइट पे अब मैं डेली इन लोगों को अपलोड करना शुरू करूँगा, ठीक है ना। एक तो वेबसाइट पे, दूसरा टेलीग्राम पे। तो TOPPERSCODE और टेलीग्राम दोनों पे आपको ये चीज़ें ज़रूर मिल जाएंगी, ठीक। ये याद रखिएगा ताकि आपको कभी भी देखना हो कि आज की डेट में कितनी जॉब हैं, तो आप TOPPERSCODE के एप्लीकेशन से भी देख लें, वेबसाइट पे भी देख लें, टेलीग्राम पे भी देख लें, कहीं भी, भी दिखेंगे तो आपको वो मिल जाएगा। आमतौर पे मैं TOPPERSCODE को ही अपनी वेबसाइट बना रहा हूँ या अपना एप्लीकेशन है तो वहीं पे आएगा। अगला आ जाइए, अगली जो है वो N C L, Northern Coalfield Limited. N C L का मतलब होता है नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड में डेढ़ सौ पोस्ट हैं। कितनी? डेढ़ सौ पोस्ट हैं। ये निश्चित है कि यहाँ पे दो ही हैं, या तो हाई स्कूल पास या फिर डिप्लोमा पास, ठीक है ना। और बड़ी भी योग्यताएं हैं, बट आप कहाँ पे एलिजिबल हैं वो देखिएगा, अभी मैं दिखाता हूँ। अगला एन सी पी ओ आर में पच्चीस वैकेंसी है प्रोजेक्ट साइंटिस्ट पे। ये, ये जो दोनों वैकेंसी हैं, चाहे वो सी एस आई आर हो चाहे एन सी पी ओ आर हो, ये क्या होता है, पोलर, अ, अ, सर्वे होता है, polar and ocean research. Polar का मतलब ध्रुवीय और समुद्री रिसर्च के लिए ये लिया जाता है। प्रोजेक्ट असिस्टेंट ये आमतौर पे टेम्परेरी होता है, लेकिन आगे चल के आप अच्छा काम करते हैं तो आप इसमें फिर से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अच्छी सैलरी है, अच्छा गवर्नमेंट के तरीके की सैलरी मिलती है इसमें। ठीक वैसा ही सी एस आई आर में होता है, यहाँ पे भी आप टेम्परा-, टेम्परेरी माने जाएंगे, ठीक है ना। B S C, M S C अन्य है, यहाँ पे सैलरी अच्छी खासी है, सैलरी इन लोगों की सबकी बहुत अच्छी होती है। और सबसे ज़रूरी उत्तर पूर्वी परिषद सलाहकार, सलाहकार के पद पर मौका है। यहाँ पे ये हेल्थ से रिलेटेड है तो ये आपको मौका नहीं मिलेगा, ठीक है, लेकिन अगर कोई हेल्थ का है तो बिल्कुल भर सकता है। अनुभागीय अधिकारी लेखाकार अन्य पद पर इलेक्ट्रॉनिक एंड आईटी मंत्रालय में, ये एक इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये आप जरूर खोल के देखिएगा, electronic and information technology department government of India. अब मैं आपको वन बाय वन एक एक पोस्ट पे लेकर के चलता हूँ कि सबसे पहले देख लीजिए ये क्या है। सबसे पहले मैं आपको लेकर के चलता हूँ यहाँ पर, ए, हम्म, ये है बैंक वाला, विशाखापट्टनम कोऑपरेटिव बैंक में जो मैंने बोला तीस प्रोबेशनरी ऑफिसर की पोस्ट है, वो विशाखापट्टनम में है, ठीक है ना। कहाँ पे है? विशाखापट्टनम में है। और उसमें होगा कैसे ये देख लीजिए। विशाखापट्टनम में जो है उसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, आपकी एज होनी चाहिए बीस से तैंतीस साल, ये जो बैंक पीओ के लिए, ठीक है ना। और पेपर जो होंगे वो रीडिंग, राइटिंग, इंग्लिश और तेलुगु लैंग्वेज। देखिए आप पहले इंग्लिश में रिटर्न तो निकाल लीजिए, फिर आप थोड़ी बहुत उतनी तेलुगु सीख जाएंगे जितना, यार मैं जब चेन्नई एक बार शुरू में गया था नौकरी करने तो मैंने भी सीखा। ऐसा नहीं है कि आप हिंदी से, अब जब आप बिहार में काम करेंगे तो बिहारी नहीं सीखेंगे क्या? बिल्कुल वैसे ही है। तो आप इसको भरिए, आपका सिलेक्शन होता है तो आप ज्वाइन करिए। जब तक कुछ नहीं तब तक एक नौकरी तो होनी ही चाहिए ना। अब देख लीजिए इसमें किसकी किसकी वैकेंसी है, तो यहाँ देख लीजिए कंसल्टेंट की है, मैनेजर की है, मेडिकल ऑफिसर की है, असिस्टेंट मैनेजर की है, ऑपरेटर कम इसकी है। अब ऑपरेटर के लिए देखिए तीन साल का है मैट्रिकुलेशन और तीन साल का डिप्लोमा, और अटेंडेंट की है, देख रहे हैं ना, आईटीआई और मैट्रिकुलेशन मतलब हाई स्कूल आपने किया हो तो आपको अटेंडेंट भी बनाया जा सकता है। अगला आ जाइए, नेक्स्ट है ये, ये आ जाता है यहाँ पे। ये क्या है, नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड में, नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड में डिप्लोमा के लिए थी। जैसे इलेक्ट्रिकल के हों आप, इलेक्ट्रॉनिक्स के हों, मैकेनिकल के हों, आपने डिप्लोमा किया है तो आप इस नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड में जा सकते हैं। अब आ जाइए दिल्ली सबॉर्डिनेट सिलेक्शन बोर्ड में जो पीजीटी और टीजीटी के जितने भी टीचर थे उनका क्या है ये देख लीजिए, ये सामने है वैकेंसी का। इसमें आमतौर पे पीजीटी के लिए याद रखिएगा मास्टर चाहिए होता है। किसी भी सब्जेक्ट में आप क्या हो, जिस सब्जेक्ट के लिए भर रहे हो उस सब्जेक्ट में आपको क्या चाहिए, मास्टर डिग्री और बीएड की डिग्री। ये दो चीज़ इंपॉर्टेंट है, मास्टर की डिग्री और बीएड की डिग्री। अब देख लीजिए वो जो एनसीपीओआर वाला है, मतलब national centre for polar and ocean research का, तो national centre for polar and ocean research में याद रखिएगा ये टेम्परेरी सिर्फ इंटरव्यू होता है इन पोस्टों में, जैसे सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू, इंटरव्यू होगा, अगर आप सेलेक्ट हो गए तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। Junior research fellow, civil electrical research, मतलब इसमें फिजिक्स और उन सबको भी इन्वॉल्व किया जाता है। जैसे देखिए physical science, earth science, remote sensing, इन सब में आपका कुछ भी एक्सपीरियंस रहा हो, जैसे फिजिक्स आपने पढ़ी हो, आप फिजिक्स से एमएससी की हो, तो ये आपके लिए है जॉब, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो ये है कुछ, मैं फिर से दिखा दूं, हर वैकेंसी के नीचे क्या लिखा होता है उसका अप्लाई करने के लिए वेबसाइट। जैसे अगर आपको नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड में है तो ये है इसकी वेबसाइट। अगर आप यहाँ देखना हो, एन सी पी ओ आर में देखना हो तो ये आप सीधे गूगल पे डालिए, आपको मिल जाएगा। सी एस आई आर की वैकेंसी देखनी हो तो यहाँ से आप देख सकते हैं। और क्या है, अगर आपको मिनिस्ट्री ऑफ आई टी में जाना है, U I D A I, ये देखिए ये जॉब है सलाहकार वाले पद पे, जब आपको देखना हो क्या है वैकेंसी तो आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको ये डेली बेसिस पे, इसके लिए कहीं आपको जाना नहीं पड़ेगा, मैं डेली बेसिस पे ऐसे ही आपको नौकरियों के बारे में बताता रहूँगा। आपको अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, तो मैं डेली बताऊँगा। Thank you so much.